में लोकतंत्र का महापर्व चल रहा है, आज मतदान हो रहा है, मतदाता अपनी आहुति दे रहे हैं, वोट दे रहे हैं, जिससे एक नई सरकार का गठन होगा। विवेक तन्खा राज्यसभा सदस्य और सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता, उन्होंने अपना अभी वोट दिया है। आइए उनसे पूछते हैं कि आपका वोट किस नाम पे था सर?
देखिए, मेरा वोट वाज फॉर चेंज, और चेंज के लिए इसलिए था कि पब्लिक चाह रही है इस पर क्रांतिकारी बदलाव। पब्लिक इतनी अवेयर हो चुकी है। मैंने बोला ना, ये इंटरनेट गूगल का ज़माना है, टेक्नोलॉजी गांव-गांव तक पहुंच चुकी है। मैं तो जब भिंड मुरैना के गांव में पब्लिक मीटिंग्स की थी तो मैं वहाँ लेडीज़ को देखता था, गांव की लेडीज़ जो पूरी सर पे पूरा उनका वो रहता, कवर रहता था, वो भी हमको अपने मोबाइल से दिखाती थी कि कैसे वो वर्ल्ड से कम्युनिकेट कर रही हैं। तो वर्ल्ड बदल चुका है। अब इस वर्ल्ड में पुरानी बातें करके आप सोचो कि वोट मिलेगा, वो नहीं मिलेगा। वोट अब उसी को मिलेगा जो नए एस्पिरेशन से जुड़ सकता है, जो नई जनरेशन से जुड़ सकता है। यूथफुल नेशन है, 65% यूथ है, 80% उसमें से पार्टिसिपेट करता है और एंथुजियास्टिकली सामने आता है। तो जब तक आप यूथफुल एस्पिरेशन को एड्रेस नहीं करोगे तब तक कोई चीज़ कोई सपोर्ट आपको नहीं मिल सकता।
ये तो क्या, ये जो आखिरी आखिरी में सनातन, राम मंदिर, ये सब उनके बड़े बड़े लीडर लेके आए, तो क्या इसका कोई असर होगा चुनाव में?
ये मेरे को नहीं लगता ये तो बहुत पुरानी बातें हैं।
नहीं?
हम तो प्राचीन काल से सनाती हैं, सनातनी लोग हैं हम लोग, और हिंदू सब हैं। राम मंदिर जब बनेगा हम भी माथा टेकने जाएंगे, हम भी राम पे विश्वास करते हैं। हमको नहीं लगता इन बातों से कोई बहुत वोट बदलेंगे। इन बात ये प्रचार के हो सकते हैं, माध्यम हो सकते हैं, बट ये वोट का माध्यम नहीं होगा।
तो ये अब आपको क्या लगता है, आप चूंकि लगातार कांग्रेस के कैंपेन में भी जुड़े थे और चूंकि बंद कमरे की रणनीति में भी इन्वॉल्व थे, तो जनता के मन में क्या है मध्य प्रदेश?
मेरे ओपिनियन में जनता के मन में यह है कि 18 साल में जो रूल था वो रूल ने क्या उनको उनके भविष्य को सिक्योर किया है कि नहीं किया है, और सिक्योर नहीं किया है तो ये बदलाव की आंधी है।
तो ये आपको क्या लगता है कि कौन होगा मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री?
देखिए, मुख्यमंत्री तो पार्टी डिसाइड करती है और चुनाव के बाद डिसाइड करती है, तो उस पर आज से बोलना कोई मतलब का नहीं है, पर let us wait for the election results.
तो ये थे विवेक तन्खा जी, कह रहे थे कि चेंज के लिए जनता वोट कर रही है और 18 साल की जो बीजेपी की सरकार है उसका चेंज होगा और जनता कांग्रेस को वोट करेगी। Ajay Tripathi, ABP news, Jabalpur.